आज जैसा कि आपको पता है हमारी सेवन डेज बैच ट्रेनिंग का आज फर्स्ट डे है जिसका टॉपिक इंशाल्लाह दो टॉपिक्स में कवर करूंगा। इसमें ESBI model और सेकंड नंबर पर how to set goals, ठीक है, गोल सेटिंग्स हम किस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है, टारगेट्स कैसे हम सेट कर सकते हैं, ठीक है, किस तरीके से हम बड़े ड्रीम्स और शॉर्ट टर्म ड्रीम्स वगैरह ये कैसे हम अचीव कर सकते हैं, ठीक है। इंशाल्लाह इस पर इंशाल्लाह आज का सेशन मैं इंशाल्लाह करवाऊँगा। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको क्लियर करता चलता हूँ, अगर आपकी टीम में से, ठीक है, बहुत से ऐसे लीडर्स हैं जो ग्रुप्स में ऐड हैं अभी तक नहीं आ सके, तो उन्हें जल्दी से इन्फॉर्म कर दें हम सेशन में लाइव हो चुके हैं, क्योंकि आफ्टर टेन मिनट्स हम इंशाल्लाह ये जो सेशन है इसकी जो रूम है इसको हम लॉक कर देंगे, ठीक है, यानी कि कोई भी पर्सन फिर इन नहीं हो पाएगा, ठीक है, उन्हें वेटिंग रूम में ही वो वेट करते रह जाएंगे, ठीक है, उन्हें अभी अभी से इन्फॉर्म कर दें, ठीक है। हाँ, मेरे साथ और भी को होस्ट हैं, ठीक है, जिनमें मैं रोशन साहब या आसिफ साहब से रिक्वेस्ट करूँगा, ठीक है, वो वेटिंग रूम जो है वो ऑन कर देंगे, जिससे आपके जो भी लीडर्स हैं then session में नहीं आ पाएंगे, ठीक है, दस मिनट्स के बाद, ठीक है, दस मिनट के बाद वो आ नहीं पाएंगे, तो उन्हें जल्दी से, अगर वो आपको नज़र नहीं आ रहे, आप में से गोल्ड लीडर्स ने उनको ऐड किया है, ठीक है, तो वो खुद उन्हें पर्सनल में या कॉल कर लें, किसी भी तरीके से उन्हें कहें हम सेशन में लाइव हो चुके हैं, ठीक है। तो बात करते हैं सर, आज के सेशन से पहले मैं अपना शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन करवाता चलता हूँ। बंदा नाचीज़ Hafiz Shahid और ताल्लुक पाकिस्तान के खूबसूरत शहर मुल्तान से, ठीक है, जिसे ओलीउल्लाह की धरती भी कहा जाता है। इसके साथ साथ जो इस प्लेटफॉर्म में सर मुझे अराउंड अबाउट जो है वो सिक्सटीन मंथ हो चुके हैं, ठीक है, इस प्लेटफॉर्म में काम करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह फोर थाउजेंड प्लस बिजनेस पार्टनर्स की टीम को मैं लीड कर रहा हूँ, न सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि आउट ऑफ कंट्रीज से भी बहुत से कंट्रीज में माशाल्लाह मेरी टीम है जो कि वर्क कर रही है, ठीक है, और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह बहुत जल्द ग्लोबल एम्बेसडर लेवल डन करने जा रहा हूं, ठीक है। तो सर जो है आज का जो बेसिकली सेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसकी रीजंस क्या हैं कि इंशाल्लाह आपको एक क्लैरिटी मिलेगी, हम कहाँ हैं, हम क्या कर रहे हैं और हमें कहाँ जाना चाहिए, ठीक है ना। ज़्यादातर लोग जो है अपनी ज़िंदगी की दौड़ में लगे हुए हैं, लेकिन उन्हें कोई डायरेक्शन पता नहीं है, उन्हें कोई सिमत पता नहीं है, ठीक है, मंजिल का पता नहीं है कि हमने जाना कहाँ है, करना क्या है, क्योंकि हमारे यहाँ जो स्कूल कॉलेजेस वगैरह हैं वो हमें उस तरीके से प्रैक्टिकल स्टडीज़ वगैरह प्रोवाइड नहीं करते, अगर करते भी हैं तो वो हमारी लाइफ में ना होने के बराबर होती हैं जो कि एग्जीक्यूट हो सकें, ठीक है। तो आपने इस सेशन को फोकस के साथ अटेंड करना, इंशाल्लाह ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, 40 टू 45 मिनट्स के अंदर इंशाल्लाह हम सेशन को कवर करेंगे, ठीक है। तो अभी आपके पास टाइम 10 मिनट का है, अपनी टीम्स को जल्दी से इन्फॉर्म करें कि हम लाइव हो चुके हैं ताकि वो सेशन मिस ना कर पाए, ठीक है। तो without waste any single second जो है मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करूंगा और कोशिश करनी है आपने इस सेशन को कंप्लीट अटेंड करना है, तमाम तर पॉइंट्स आपने नोट डाउन करने हैं, ठीक है, तमाम तर पॉइंट्स आपने नोट डाउन करने जो आपको बताए जा रहे हैं, और अपनी अटेंडेंस का एसेस आपने ग्रुप्स में शेयर नहीं करना, आपने अपनी जो सीनियर्स हैं जो कि आपके अपलाइंस में आते हैं उनको आपने पर्सनल में शेयर करना, सब मुझे ना कीजिएगा, बल्कि आपके अपने जो सिल्वर गोल्ड्स आपके अपलाइंस में आते हैं उनको आप पर्सनल में शेयर करेंगे, ग्रुप्स में शेयर नहीं करेंगे, then आपकी अटेंडेंस शुमार होगी, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का सेशन के हवाले से सर। तो मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करूंगा, फोकस स्क्रीन की तरफ कर लीजिएगा। Thank you so much.
जी तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं sir ESBI model, ठीक है। ये किसने पेश किया, ठीक है सर, ये ESBI model जिसे फोर क्वाड्रेंट थ्योरी भी कहा जाता है, ठीक है, जिसमें चार कैटेगरी बयान की गई हैं, ठीक है। ये जो थ्योरी पेश की ये कोई आम पर्सन नहीं है, ठीक है, बहुत बड़े ऑथर हैं, ठीक है, बहुत बड़े बिजनेस इकोनॉमिस्ट हैं, ठीक है, अमेरिका के अंदर जो है टॉप इकोनॉमिस्ट में इनका नाम आता है, ठीक है। और इसके साथ साथ नंबर वन जो है ये बुक लिख चुके हैं पैसों के ऊपर, जिसे the rich dad and poor dad, जो कि इस टाइम अमेजॉन पे टॉप ट्रेंडिंग की होने वाली सेल वाली जो टॉप ट्रेंडिंग बुक है उसमें इसका नाम आ चुका है, ठीक है। और जब से ही इन्होंने इस बुक को लिखा, ठीक है, जिसका नाम है the rich dad and poor dad, उसके बाद इन्होंने बहुत सी बुक की सीरीज बनाई है, जिसमें एक इनकी बुक है the business of twenty first century, इसके अलावा एक और बुक है इनकी जिसका नाम है why A students jobs under C students. अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत सी बुक्स इनकी पढ़ चुका हूं, ठीक है, मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ठीक है, कि आपने जो है इन बुक्स को लाजमी रीड आउट करना है अगर आप जो है वो पैसों के हवाले से स्टडी करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी फाइनेंशियल आप स्ट्रांग हो सकें, ठीक है, क्योंकि हमारे यहां जो तलीम होती है ना वो हमें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी प्रोवाइड नहीं करती, हमें पता ही नहीं होता, ठीक है। तो खैर इनका नाम है सर रॉबर्ट टी कियोसाकी। क्या नाम है सर? रॉबर्ट टी कियोसाकी, बहुत बड़ा नाम आ, माना था ना नाम है। इन्होंने दुनिया में, ठीक है सर, पैसा कमाने के चार तरीकेकार बयान किए। इन्होंने कहा कि सर पूरी दुनिया के अंदर लोग चार तरीकाकार से, यानी कि चार कैटेगरी में लोग इन्होंने डिवाइड कर दिए जो कि पूरी दुनिया में पैसा कमा रहे हैं, ठीक है। तो आज इसे मैं इंशाल्लाह एक्सप्लेन करूंगा वो चार कैटेगरी कौन सी, मैं भी आपने इससे पहले भी इन कैटेगरीज के बारे में सुना हो, लेकिन इंशाल्लाह आज मैं डीपली आपको एक एक्सप्लेन करूंगा। और मैं आपको एक और चीज बताता हूं, ये आप अगर इसे अच्छे तरीके से समझ लेंगे तो ये आपकी प्रेजेंटेशन में हेल्प आउट कर सकती है, ठीक है। यानी कि आपकी प्रेजेंटेशन में ये जो फोर क्वाड्रेंट थ्योरी है, ESBI model है, ये आप अपनी लाइव प्रेजेंटेशन, सपोज that अगर आप किसी को प्रेजेंटेशन देते हैं या आप किसी को प्रेजेंट करते हैं फिजिकल मीटअप पे या ऑनलाइन अगर किसी मीटअप आप किसी को प्रेजेंट करते हैं तो आप सबसे पहले यहां से स्टार्ट ले सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं सर हम प्रेजेंटेशन दें, किसी को काम बताएं तो हम स्टार्ट कहां से करें, तो सर आप ESBI model से आप स्टार्टअप ले सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले उन्होंने बताया रॉबर्ट टी कियोसाकी, उन्होंने कहा सर दुनिया में लोग जो है वो चार तरीकेकार से पैसे कमा रहे हैं, यानी कि चार कैटेगरीज से लोग जो है वो पैसे कमाते हैं। जो पहली कैटेगरी उन्होंने बताई सर वो एम्प्लॉयज की कैटेगरी थी। कौन सी कैटेगरी थी सर? एम्प्लॉय, ठीक है। उन्होंने कहा सर दुनिया में, ठीक है, सबसे पहले जो सबसे ज्यादा जो लोग फॉल करते हैं जिस कैटेगरी में, सर वो इस कैटेगरी में लोग फॉल करते हैं, वो क्या नाम है सर? एम्प्लॉय। यानी कि वो क्या करते हैं, वो किसी के अंडर जॉब करते हैं, ठीक है। इसके अंदर उन्होंने बताया कि सर इसके अंदर ज्यादातर मैक्सिमम जो है वो इस कैटेगरी में स्किलफुल पर्सन्स भी आते हैं, ठीक है, प्रोफेशनल लोग आते हैं, ठीक है, जिसमें आ, आ, आप देख सकते हैं आ, जिसमें टीचर्स हो सकते हैं। इसके अलावा आप किसी के अंदर जॉब कर रहे हैं तो आप आ, आ, जो है वो चार्टर्ड अकाउंट और बहुत से आप पर्सन जो हैं जो इस कैटेगरी में फॉल करते हैं। उन्होंने कहा सर दुनिया के अंदर, ठीक है, दुनिया के अंदर सबसे पहली जो कैटेगरी आती है वो एम्प्लॉयज की कैटेगरी आती है और मैक्सिमम कैटेगरी यही आती है। ठीक है, इसमें क्या करते हैं, इसमें जो है लोग किसी के अंडर रहकर जॉब करते हैं। और यहां उन्होंने बताया कि ये लोग क्या करते हैं, ये लोग जितना टाइम देते हैं उतना ही पैसा कमा पाते हैं। क्या कहा सर इन्होंने? उन्होंने कहा कि ये लोग जितना टाइम दे पाते हैं उतना ही ये यहां से पैसा कमाते हैं। ठीक है, मिसाल के तौर पर एक जॉब है, क्योंकि सर कहा जाता है time is equal to money. ठीक है, आप जितना टाइम देते हैं आप उतना ही पैसा कमाते हैं। ठीक है, तो उन्होंने कहा कि ये लोग जो है वो मैक्सिमम आठ घंटे एक इंसान इंडिविजुअली काम कर सकता है, बारह घंटे या मैक्सिमम सोलह घंटे, इससे ज्यादा तो उसकी बॉडी एक्सेप्ट ही नहीं करेगी। ठीक है, तो ये लोग जो है वो क्या करते हैं, ठीक है, ये लोग बारह से मैक्सिमम चौदह घंटे ओवर टाइम लगाकर काम करते हैं। ठीक है, और उसके बाद जो है ये किसी के अंडर रहकर काम करते हैं। ठीक है, उसके बाद ये काम करते हैं तो इनको इनकम आती है, ये काम करना बंद कर देते हैं सर, इनको इनकम आना बंद हो जाती है। उसके बाद उन्होंने बताया सर सेकंड जो कैटेगरी आती है सर वो आती है सेल्फ एम्प्लॉयड की। कौन सी आती है सर? सेल्फ एम्प्लॉयड की। अच्छा, ये सेल्फ एम्प्लॉयड कौन से पर्सन होते हैं? ठीक है, ये ऐसे पर्सन होते हैं जो किसी के लिए जॉब नहीं करते, ठीक है, लेकिन ये अपने लिए जॉब करते हैं। ठीक है, यानी कि इनका कोई खुद का बॉस नहीं होता। जो एम्प्लॉयज होते हैं उनका तो बॉस होता है ना, इनका कोई बॉस नहीं होता, ये अपने ही काम के बॉस होते हैं। ठीक है, ये कौन से होते हैं सेल्फ एम्प्लॉय में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, जिसमें डॉक्टर्स आ सकते हैं। ठीक है, अब मिसाल के तौर पर मैं आपको एग्जांपल देता हूं, एक डॉक्टर है, वो अगर किसी के हॉस्पिटल में काम करता है तो वो एम्प्लॉय होगा क्योंकि वो सैलरी पे काम कर रहा है। अगर वो अपना क्लिनिक बना लेता है, ठीक है, अपने क्लिनिक पर वो पेशेंट्स को डील कर रहा है तो वो सेल्फ एम्प्लॉय है। ठीक है, उसके बाद अगर मिसाल के तौर पर एक इंजीनियर है, वो किसी के अंडर रहकर तनख्वाह में काम करता है तो वो एम्प्लॉय होगा, यानी कि वो फर्स्ट कैटेगरी में होगा। लेकिन अगर वो इंजीनियर खुद ठेके वगैरह लेता है या कंस्ट्रक्शन का काम करता है तो वो सेल्फ एम्प्लॉय होगा। ठीक है, इसी तरीके से बहुत से ऐसे लोग हैं जो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं। ठीक है, मिसाल के तौर पर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो खुद लेजर्स वगैरह सारी चीजें खुद देखता है। ठीक है, वो अपने बिहाफ पर काम करता है, यानी कि जिसे सेल्फ मेड पर्सन कहा जाता है। ठीक है, तो वो क्या होते हैं सर, वो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं। इनमें बहुत से ऐसे लोग भी आते हैं सर जो बिजनेस मैन अपने आप को कह रहे होते हैं, लेकिन एक्चुअल में वो बिजनेसमैन नहीं होते, वो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं। मिसाल के तौर पर एक रिक्शा चलाने वाला है, ठीक है, वो भी अपने आप को क्या कहता है, सर मैं अपना काम कर रहा हूं, कर वो अपना काम रहा होता है। लेकिन आप एक चीज ज़हन में रखिएगा, वो जब तक रिक्शा चला रहा है तब तक उसको पैसा आ रहा है, जब रिक्शा चलाना बंद कर देगा पैसा आना बंद हो जाएगा। तो सेम लाइक ऐसे ही होता है एम्प्लॉयड में क्या होता है, ठीक है, आप किसी के अंडर जॉब कर रहे हो तो आपको इनकम आ रही है, आप जॉब करना बंद कर दो या वो आपको जॉब से निकाल दे तो सर आपको इनकम आना बंद हो जाती है। ठीक है, सेम लाइक ऐसे सेल्फ एम्प्लॉयड क्या करते हैं, अगर एक डॉक्टर है वो क्लिनिक पे बैठा है, ठीक है, बहुत बड़ा डॉक्टर है, मान लें कि उसकी यानी कि बहुत अच्छे जो है वो उनके क्लाइंट्स हैं, लेकिन सर जब तक वो पेशेंट्स को चेक कर रहा है तब तक उसको पैसा आ रहा है। मिसाल के तौर पर उसने कहीं वेकेशंस पे जाना है, उसको कोई इमरजेंसी पड़ गई है, तो सर उसको अपना क्लिनिक बंद करना पड़ेगा। अगर वो अपनी जगह अपने बेटे को बिठाएगा या किसी और को बिठाएगा तो उसके पास क्लाइंट नहीं आएंगे। क्यों? उसके पास पेशेंट्स नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि सर उसकी फेस वैल्यू है, उसका जो एक्सपीरियंस है वो किसी और का नहीं है, वो किसी और को वो चीज शिफ्ट नहीं कर सकता, यानी कि वो भी सेल्फ एम्प्लॉयड ही आता है, वो काम करेगा तो उसे इनकम आएगी। अच्छा, अगर कोई शॉपकीपर है, कोई दुकानदार है, मान लें, ठीक है, एक दुकानदार है सर, वो भी सेल्फ एम्प्लॉयड में आता है। क्यों? क्योंकि सर उसकी एक दुकान है, वो दुकान पर बैठा है, दुकान अगर नहीं बैठता, वो शटर डाउन हो जाता तो सर उसको भी इनकम आना बंद हो जाती है, वो बिजनेस नहीं कर, कर वो बिजनेस ही रहा है, कर वो अपना ही काम रहा है, ठीक है, लेकिन सर वो बिजनेस ऑनर्स कैटेगरी में रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं, जो कि बहुत बड़े अमेरिकन ऑथर हैं, ठीक है, वो कहते हैं कि जो है ये जो पर्सन है ये बिजनेस कैटेगरी में नहीं आते, ये सेल्फ एम्प्लॉयड में आते हैं, ठीक है। अगर मिसाल के तौर पर उसने दो चार लड़के रख भी दिए हैं, लेकिन वो गले पे तो खुद ही बैठा हुआ, वो जो गला होता है काउंटर पे खुद ही बैठा होता है ना, मिसाल के तौर पर कल को वो कहीं वोकेशन पे चला जाता है, ठीक है, तो पीछे से उसका बिजनेस खत्म हो सकता है, ठीक है। तो इसी तरीके से उन्होंने कहा कि दुनिया में ये जो कैटेगरी है ये लेफ्ट साइड कैटेगरी, यानी कि उन्होंने इसे लेफ्ट साइड की तरफ डिवाइड कर दिया कि एम्प्लॉयड और सेल्फ एम्प्लॉयड, ठीक है। उसके बाद उन्होंने नेक्स्ट कैटेगरी बताई, होप सो आपको ये कैटेगरी समझ आ चुकी होगी, ठीक है। उसके बाद उन्होंने राइट साइड की तरफ मूव किया और बताया कि राइट साइड में जो नेक्स्ट कैटेगरी आती है सर वो कौन सी आती है, वो आती है बी की। बी क्या होता है सर? बिजनेस ऑनर्स, ठीक है। अब उन्होंने बिजनेस की डेफिनेशन बताई, ये बिजनेस की डेफिनेशन आपको आनी चाहिए, ठीक है। अगर आप ये समझ गए, ठीक है, तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। उन्होंने कहा सर बिजनेसमैन कौन सा होता है? उन्होंने कहा बिजनेसमैन एक ऐसा पर्सन होता है, बिजनेस ऑनर एक ऐसा पर्सन होता है जो कि एक सिस्टम क्रिएट करता है। क्या करता है सर? एक सिस्टम क्रिएट करता है और अपने अंडर लोगों को हायर करता है, ठीक है। उनको क्या करता है, उनको उनकी स्किल्स को यूज करता है, उनकी स्किल्स को यूटिलाइज करता है, उनको अपने अंडर हायर करता है और उनसे काम करवाता है, और उसके बाद जो है वो खुद बैठकर काम नहीं करता, ठीक है। यानी कि वो क्या करता है, एक बिजनेसमैन वो एक सिस्टम क्रिएट करता है, ठीक है, एक स्ट्रॉन्ग आइडिया लाता है, सिस्टम क्रिएट करता है और उस पर क्या करता है, लोगों को रिक्रूट करता है, लोगों को हायर करता है और उससे सिस्टम रन करवाता है। यानी कि वो जो एम्प्लॉयज होते हैं, ये जो लेफ्ट साइड पर जो एम्प्लॉयज होते हैं स्किलफुल पर्सन, इनको बिजनेसमैन हायर करते हैं, इनकी स्किल्स को यूज करके अपने बिजनेस को बूस्ट करते हैं, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है सर, ठीक है, उसके बाद वो बहुत ज्यादा पैसा कमाते हैं, ठीक है। उसके बाद लास्ट कैटेगरी सर आती है, वो क्या आती है सर? इन्वेस्टर्स, ठीक है। उन्होंने कहा कि ये जो फोर्थ, अच्छा ये जो मैं अपनी बातें नहीं बता रहा, आप इनकी बुक में जाकर पढ़ सकते हैं, ठीक है। The rich dad and poor dad book का नाम है, आप उसमें इस पूरा उन्होंने ग्राफ एक्सप्लेन किया है और इसी वजह से बहुत नंबर वन जो है वो ये पैसे के लिहाज से नंबर वन जो है वो सेलिंग का इसे रिवॉर्ड मिला हुआ है, ठीक है। तो इन्होंने लास्ट में बताया, लास्ट कैटेगरी आती है सर आई की, जिसे इन्वेस्टर्स कहा जाता है, ठीक है। सर उन्होंने बताया कि इन्वेस्टर पूरी दुनिया में बहुत कम है, आगे मैं इनकी क्वांटिटी भी बताऊंगा, स्ट्रेंथ भी बताऊंगा, कितनी परसेंटेज है इनकी, ठीक है। उन्होंने बताया कि ये जो इन्वेस्टर्स होते हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, इन लोगों के पास बहुत ज्यादा पैसा होता है, पैसा इनके लिए काम करता है। क्या है सर? उन्होंने कहा पैसा इनके लिए काम करता है, इनके ये पैसों से पैसा बनाते हैं, ठीक है। अगर आपके पास मान लें बहुत ज्यादा पैसा है या इन्वेस्टर्स होंगे आप, आपको डेफिनेटली इन्वेस्टर्स कहा जाएगा, आप क्या करेंगे, आप किसी कंपनी के शेयर्स खरीद लेंगे, आप क्या करेंगे, आप किसी जगह प्रॉपर्टी परचेस कर लेंगे, आप ज्यादा रिस्क कैलकुलेशन अगर आप कर सकते हैं तो आप अपनी कोई कंपनी खड़ी कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, आप किसी जगह कोई स्कूल और कॉलेजेस जो है वो बना सकते हैं। अब क्या होगा, ठीक है, आपने स्कूल किसी कॉलेज में इन्वेस्ट किया, मिसाल के तौर पर आपने पंजाब कॉलेज में इन्वेस्ट किया, उनके शेयर्स खरीदे या उनका नाम ब्रांड लिया, ठीक है, और अब क्या हो गया, ठीक है, अब वो संभाल कोई और रहा है, वाइस प्रिंसिपल कोई और है, प्रिंसिपल कोई और है, टीचर्स वो हैं, ठीक है, मैनेजर्स ऊपर बैठे उनको डील करें, आपने जस्ट इन्वेस्टमेंट किया दरमियान और आप वहां से बैठे पैसा कमाएंगे। तो उन्होंने बताया कि पूरी दुनिया के अंदर ये चार कैटेगरी में लोग हैं जो कि पैसा कमा रहे हैं। अब जो मैं आपको चीज क्लियर करने जा रहा हूं, ठीक है, आप कहेंगे ये सारी चीजें तो हमें पता है, ठीक है, मतलब मैक्सिमम लोग कहेंगे कि सर ये सारी चीजें हमें पता है, लेकिन अब जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूं ये बहुत ज्यादा इस चीज ने मुझे शॉक्ड किया था, ठीक है। वो क्या है सर, उन्होंने कहा, रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि ये जो ई और एस है, यानी कि एम्प्लॉयड और सेल्फ एम्प्लॉयड है, इनकी जो तादाद है, यानी कि जो लेफ्ट साइड वाले लोग हैं, लेफ्ट साइड में आपको नजर आ रहे होंगे, ठीक है, ये देखिएगा, इन्होंने कहा कि ये जो ई और एस वाले लोग हैं, यानी कि एम्प्लॉयड और सेल्फ एम्प्लॉयड हैं सर, इनकी तादाद पूरी दुनिया के अंदर 90% है। कितनी है सर? उन्होंने कहा कि 90% लोग ये लेफ्ट साइड वाली कैटेगरीज में फॉल करते हैं, यानी कि उन्होंने कहा कि एम्प्लॉयड और सेल्फ एम्प्लॉयड की तादाद पूरी दुनिया के अंदर 90% है, ठीक है। और उन्होंने बताया कि राइट साइड वाली जो कैटेगरीज हैं, ठीक है, जिनमें बिजनेस ऑनर्स और इन्वेस्टर्स हैं, इनकी तादाद पूरी दुनिया में 10% है सिर्फ, ठीक है। उन्होंने बताया कि 10% लोग राइट साइड वाली कैटेगरीज में और लेफ्ट साइड की तरफ सर जो है वो 90% है। लेकिन पैसों के लिहाज से सब जब देखा गया कि पैसा कौन ज्यादा कमा रहा था, सर उन्होंने देखा कि लेफ्ट साइड में जो 90% कम्युनिटी थी, यानी कि जो 90% लोग जो कि एम्प्लॉयड और सेल्फ एम्प्लॉयड थे, सर उनके पास जब पैसा देखा गया तो सर पूरी दुनिया का सिर्फ 10% पैसा उनके पास था। कितना सर? सिर्फ 10% पैसा। यानी कि ये जो 90% लोग हैं ये किस चीज के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं? सिर्फ 10% पैसा कमाने के लिए। और सर जब देखा गया बिजनेसमैन, बिजनेस ऑनर्स जो इन्वेस्टर्स हैं सर, ये पूरी दुनिया के अंदर सिर्फ 10% है, लेकिन 90% पैसा इन लोगों के पास था। कितना सर? 90% पैसा इन लोगों के पास था, ठीक है। आखिर रीजन क्या थी, क्या वजह थी सर? ठीक है, आप ये देखकर हैरान होंगे, ठीक है, कि आखिर इतना बड़ा इनके दरमियान में गैप आया कैसे, आखिर ये लोग पीछे क्यों हैं, वो लोग ज्यादा क्यों हैं? तो सर वो भी मैं आपको आज ही के सेशन में बताने जा रहा हूं, ठीक है। सर ये इतना बड़ा गैप आया टाइम लीवरेज की वजह से। किसकी वजह से सर? टाइम लीवरेज की वजह से, ठीक है। वो एक्सप्लेन करते हैं, वो कहते हैं जी time leverage is the major, ठीक है, थिंग्स जिसने इन दोनों के दरमियान डिफरेंस क्रिएट किया है, ठीक है। अगर जो पर्सन टाइम लीवरेज को समझ जाए, वो हमेशा ये बात ज़हन में रखेगा, वो बिजनेस करता करता ही मरेगा, वो जॉब करता कभी नहीं मरेगा, ठीक है। अगर वो टाइम लीवरेज को समझ पाया। उन्होंने क्या एक्सप्लेन किया, उन्होंने बताया कि सर ये जो लेफ्ट साइड वाले लोग हैं, ये लेफ्ट साइड वाले लोग हैं, ये टाइम लीवरेज को यूज नहीं कर सकते। टाइम लीवरेज क्या होता है सर? वक्त का फायदा उठाना। क्या है सर? वक्त का। उन्होंने कहा कि सर ये जो लेफ्ट साइड वाले लोग हैं ये सिर्फ इंडिविजुअली काम करने पर बिलीव करते हैं। एक डॉक्टर है वो इंडिविजुअली काम करेगा, ठीक है, वो अकेला ही काम कर रहा है, अकेला कितना काम कर सकता है मुझे आप बता दें। मिसाल के तौर पर एक डॉक्टर है, वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, किसी के अंडर है कि जॉब कर रहा है, फिर तो उसकी सैलरी उसकी जो लिमिटेड है ना। अगर वो अपना भी क्लिनिक बना लेता है, हम जिसे डॉक्टर इंजीनियर्स को बहुत बड़ा समझ रहे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं, मान लें वो बहुत हैवी लेवल का है, वो अपना क्लिनिक बना के भी काम कर रहा है, सर वो एक दिन में कितने डॉक्टर डील कर सकता है? मैक्सिमम, और सॉरी पेशेंट डील कर सकता है मैक्सिमम 20, 30, 50, 100, अगर एक ही दिन में 500 पेशेंट्स आ जाएं तो क्या होगा सर? ठीक है सर, उसके लिए प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर उसे आगे टाइम देना पड़ेगा, आगे टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। इससे क्या हो सकता है, और कहीं और भी लोग मूव कर सकते हैं। या फिर अगर मिसाल के तौर पर मिसाल के तौर पर ये जो डॉक्टर है ये खुदा ना खास्ता ये इस दुनिया में नहीं रहता, तो सर मुझे बताएं क्या इसका बिजनेस चलेगा? नहीं चलेगा सर, ठीक है। यानी कि अगर कोई और डॉक्टर उसकी जगह भी ले ले, लेकिन वो पेशेंट्स वो चीज़ नहीं रहेगी। तो कहने का मकसद क्या है सर, ये लोग इंडिविजुअली काम करते हैं, ठीक है। ये लोग मैक्सिमम इंडिविजुअली पर्सन, मेरा आपसे क्वेश्चन है कितना काम कर सकता है एक दिन में? आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे कोई पर्सन इंडिविजुअली काम कर सकता है। तो सर कहा जाता है time is equal to money, मैंने पहले भी बताया था, जितना आप टाइम ज्यादा देते हैं उतना आप ज्यादा पैसा कमाते हैं। एक इंसान एक दिन में मैक्सिमम बारह से सोलह घंटे टाइम दे सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं टाइम दे सकता। इसी वजह से वो लोग मिनिमम अर्निंग कर पाते हैं, ठीक है। लेकिन बिजनेस ओनर्स क्या करते हैं, बिजनेस ओनर्स जो है वो टाइम लीवरेज को यूज करते हैं, वो इन लोगों को हायर करते हैं। और एक पर्सन से अगर सपोज that एक पर्सन उनके अंडर रहकर आठ घंटे काम कर रहा है, तो वो सौ पर्सन को हायर कर सकते हैं, वो सौ लोगों का टाइम परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और अगर सौ लोगों आठ आठ घंटे उनके लिए काम करें तो सर वो चौबीस घंटों में आठ सौ घंटे उनके लिए काम हो रहा है। कितना सर? चौबीस घंटों में आठ सौ घंटे उनके लिए काम हो रहा है, ठीक है। यानी कि वो टाइम लीवरेज को यूज करते हैं। आप देखिए जितनी बड़ी कंपनी होगी उसके उतने ही ज्यादा एम्प्लॉयज होंगे, ठीक है, और उतना ही ज्यादा वो टर्नओवर जनरेट कर रही होगी। क्यों? क्योंकि आप आपने कभी ये चीज नोट की है कि जैज के ऑनर ने आपको कभी कॉल की हो, बताएं सिम सही चल रही है, आपने हेल्पलाइन पे कॉल की हो, या जोंग का जो है ऑनर है वो आपको कह रहा हो अस्सलाम वालेकुम बाजी क्या हाल है, ठीक है ठीक है मैं जोंग का मालिक बात कर रहा हूं, कभी ऐसा हुआ है सर? ऐसा कभी नहीं हुआ। कभी मियां मंशा आपको एमसीबी के बैंक में मिला हो, अस्सलाम वालेकुम जी मैं आपका कैश कैश इन कर दूं, कभी नहीं मिलेगा सर। ये जो बिजनेस ऑनर्स होते हैं ना, अच्छा अगर आपने किसी को शिकायत भी करनी हो, आज आपका नेटवर्क का प्रॉब्लम आ रहा हो, आपने गालियां भी देनी हो, आप एम्प्लॉयज को निकालते हो, बिजनेस ओनर्स को नहीं निकालते। इन्होंने एम्प्लॉयज को हायर किया होता है सर, ठीक है। हम जैसे एम्प्लॉयज जो पढ़ लिख कर इनके अंडर जॉब कर रहे होते हैं, हम इनके अंडर काम कर रहे होते हैं और ये हमारी स्किल्स को यूज करते हैं, ठीक है। और वही जो डिग्री होती है उनकी हमें वैल्यू क्या मिलती है सर, आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। कहने का मकसद यह है कि जो बिजनेस ऑनर्स होते हैं ना सर, ये सिस्टम जनरेट करते हैं, स्किलफुल लोगों को हायर करते हैं और उनसे काम करवाते हैं। आज उनके लाखों के एम्प्लॉयज होते हैं। मिसाल के तौर पर आज जैज का ऑनर जो है वो कहीं छह मंथ के लिए भी छुट्टियों में चला जाए, मुझे बताएं क्या उसका बिजनेस रुकेगा? सर कभी नहीं रुकेगा। क्यों सर? उसके अंडर जॉब काम करें। आज मार्क जकरबर्ग जो फेसबुक का ऑनर है, ठीक है, अगर आज वो एक मंथ के लिए बीमार हो जाए, क्या फेसबुक रुकेगी? सर नहीं रुकेगी, ठीक है। सर याद रख लीजिएगा, जो बिजनेस ऑनर्स होते हैं ना, जो बिजनेसमैन होते हैं, वो क्या करते हैं सर, ठीक है, वो ऐसे एक सिस्टम क्रिएट कर जाते हैं कि वो सिस्टम कभी बंद नहीं होता, वो खुद रहे ना रहे उनका सिस्टम चलता रहता है। इसी वजह से उनकी आने वाली नस्लें भी जो है वो क्या कर रही होती हैं, वो कमा रही होती है और खा रही होती हैं, ठीक है। इसी वजह से एक नौकरी वाला पर्सन होता है वो मैक्सिमम बीस तीस साल के बाद एक तो वो लिमिटेड अर्निंग कर पाता है, ना लग्जरी लाइफ गुजार सकता है, और उसके बाद जब वो मरता भी है तो अल्लाह माफ करे, ठीक है, आने वाली जो उसकी औलाद होती है, ठीक है, वो भी क्राइसिस में गुजर रही होती है, वो भी नाइन टू फाइव जॉब के लिए स्ट्रगल कर रही होती है, स्टडीज कर रही होती है। होप सो आपको आज समझ आ चुका होगा कि टाइम लिवरेज कितना इंपॉर्टेंट है। अब मेरा क्वेश्चन आप सबसे ये है कि आखिर ऐसा अगर आप कह रहे हैं, आप कहेंगे कि सर आप कह रहे हैं बिजनेस किया जाए, तो सर बिजनेस के लिए तो बहुत सी चीजें चाहिए होती हैं, First of all first of all आपको एक्सपीरियंस बड़ा जरूरी है कि बिजनेस में किसी उस्ताद के अंडर रह कर या किसी जगह आप पाँच दस साल का एक्सपीरियंस लें। वो कहा जाता है पुत्र अगर प्यो बिजनेस कर रहा है तो पुत्र भी बिजनेस कर सकता है, प्यो नौकरी कर रहा है तो पुत्र भी नौकरी करेगा। ये बहुत ज्यादा आपने ये चीजें सुनी होंगी, ठीक है। उसके बाद एक्सपीरियंस आपके पास नहीं होता। सेकंड नंबर पर अगर एक्सपीरियंस है तो सर आपके पास इन्वेस्टमेंट नहीं होती, ठीक है। मतलब बहुत से लोग कहें सर हमारे पास तो इन्वेस्टमेंट ही नहीं है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट नहीं है तो हम बिजनेस कैसे करें, ठीक है। उसके बाद थर्ड चीज, अगर इन्वेस्टमेंट भी है एक्सपीरियंस भी है, थर्ड चीज आ जाती है सर कि आपके पास स्ट्रॉन्ग आइडिया ही नहीं है, सर बिजनेस कौन सा किया जाए, सर मार्केट में कंपटीशन इतना है। अच्छा मेरी आवाज सबको क्लियर है? काइंडली मुझे कंफर्म कर दें मेरी आवाज क्लियर है, पता लगे मैं बोल ही जा रहे हैं। अच्छा आ, कुछ लोग कह रहे हैं सर आप बहुत तेज़ बोल रहे हैं, क्योंकि मैंने दो टॉपिक्स कवर करने हैं। और एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, नोट एक एक पॉइंट नहीं किया जाता, जस्ट कुछ कुछ पॉइंट्स होते हैं जो मेन पॉइंट्स होते हैं उनको नोट किया जाता है, बाकी कुछ चीज़ें समझी जाती हैं। अगर आप एक एक वर्ड नोट करने बैठ जाए फिर आपके माइंड में कोई चीज़ नहीं उतरेंगी, ठीक है। ये भी एक चीज़ सीख सीखनी है आपने कि मैंने नोट्स क्या क्या चीज़ें करनी है, कौन कौन से पॉइंट्स, कौन कौन कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो हमने नोट करने होते हैं, सारी चीज़ें हमने नोट नहीं करनी होती, अदरवाइज आप सिर्फ नोट करने में बैठ जाएंगे ना आपको याद नहीं होगा और सिर्फ डायरियाँ भरते रहेंगे, हमें आएगा कुछ नहीं, ठीक है। खैर तो बात करते हैं सर, मैं ये बात करना चाह रहा था कि अब आपके पास स्ट्रॉन्ग आइडिया क्या है, बिजनेस कौन सा करें सर, ठीक है। मार्केट में तो कंपटीशन इतना है सर, इतने लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। एक शो, एक जूते की शॉप बनती है तो कितने जूते की शॉप्स हैं, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद चलें जी, आपके पास स्ट्रॉन्ग आइडिया भी आ गया तो सर लास्ट में एक चीज़ तो लाजमी रहती है ना, वो क्या रहती है सर? रिस्क। बंदा कहता है सर मैं सारे काम भी कर लूं, ठीक है, तो सर रिस्क को अगर मेरा पैसा डूब गया तो क्या होगा? होता है कि नहीं होता? डर पैदा होता है कि नहीं होता? सर बिजनेस करने, लेकिन ये चारों चीजें आती हैं सर, डर भी है, पैसा भी चाहिए, एक्सपीरियंस भी चाहिए, स्ट्रॉन्ग आइडिया भी चाहिए, तो क्या किया जाए भाई, कहां जाएंगे, ठीक है। तो सर इसी वजह से रॉबर्ट टी कियोसाकी अपनी अगली बुक में बताते हैं, जो उनकी नेक्स्ट सीरीज की बुक है the business of twenty first century, Robert T Kiyosaki कहते हैं कि सर एक ऐसा बिजनेस है, ठीक है, जैसे इंडिया लैंग्वेज में जो हिंदी में कहा जाता है एक मात्र ऐसा बिजनेस है, ठीक है, वो कौन सा सर? वो कहते हैं सर networkmarketing एक ऐसा बिजनेस है जो कि एक ब्रिज की मानिंद रखता है। वो आपको ESBI model से, यानी कि ये जो ई और एस की कैटेगरी है, इससे एक ब्रिज बना के आपको जो है वो बिजनेस ओनर्स की कैटेगरी में लेके जाता है। वो क्यों लेके जाता है, मैं आपको एग्जांपल देता हूं, ठीक है। वो कहते हैं जी networkmarketing के अंदर क्या होता है, networkmarketing के अंदर आपको ना इन्वेस्टमेंट की जरूरत होती है, आप एक स्मॉल लेवल की फ्रेंचाइजी बनते हो, यानी कि आप एक स्मॉल लेवल के वहां प्रोडक्ट परचेज करते हो। सेकंड नंबर पर, सेकंड नंबर पर वो कहते हैं कि ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, अगर मान ले आज आपने खुद कंपनी बनानी है तो आपका ब्रांड तो किसी को पता ही नहीं है, आप तो ऑलरेडी जानता ही नहीं आपको कोई, लेकिन अगर आप किसी ब्रांड को यूज करते हैं तो पहला दिन भी अगर आप उस ब्रांड के साथ जुड़ते हो तो उस ब्रांड की वजह से बहुत से लोग क्या कहते हैं आपके कस्टमर बनना स्टार्ट हो जाते हैं उसी ब्रांड की वजह से, ठीक है। बहुत से लोग, आप अगर सपोज that आज आप अकेले कोई कंपनी बनाते हैं, आप किसी को कहते हैं मेरी प्रोडक्ट परचेज करो, कोई पर्सन आपके ऊपर बिलीव नहीं करेगा। आप econex से हैं, आप econex प्रेजेंट करते हैं, वो बंदा econex को सर्च करेगा, वो उसका बैकग्राउंड देखेगा, वो देखेगा इसने कितने ऑलरेडी लोगों को जो है वो कुछ कमाने के काबिल बनाया, वो इसका पूरा सर्च करेगा, ठीक है। तो उस ब्रांड की वजह से आपके साथ कस्टमर जल्दी बनना शुरू होते हैं, ठीक है। मान लें आपने एक फ्रेंचाइजी खरीदनी है, आपने खुद बर्गर की शॉप बना ली, आपकी नहीं चलेगा काम। अगर आपने केवाईसी की सॉरी अगर आपने केएफसी की जो है वो फ्रेंचाइज ले ली, तो मुझे बताएं केएफसी की फ्रेंचाइज में आप पहले दिन भी शटर ओपन करेंगे ना, आपका कस्टमर आना शुरू हो जाएगा उस ब्रांड के नाम की वजह से। किसकी वजह से सर? उस ब्रांड के नाम की वजह से। और सर मार्केट में अगर पता करें तो उस ब्रांड्स का नाम लेने के लिए लोग करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन आपको networkmarketing वाहिद ऐसे, जैसे कहते हैं ना हिंदी में, मात्र ऐसे ये इंडस्ट्री है, मात्र ऐसा बिजनेस है जो कि आपको, ठीक है, ये मौका देता है कि आप एक वेल एस्टेब्लिश ब्रांड का नाम यूज करके आप बहुत ही कम पैसों से प्रोडक्ट परचेज करके आप इस बिजनेस में आ सकते हैं। और मजे की बात, मजे की बात मैं आपको क्लियर करना चाह रहा हूं, मैं चाह रहा हूं कि आपको डीपली एक्सप्लेन कर दूं कि आप एक बिजनेस ओनर की तरह लोगों को रिक्रूट कर सकते हैं, आप टाइम लीवरेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे एक नौकरी देने वाला बंदा लोगों को नौकरी सैलरीज पर हायर करता है, सर आपको ये कंपनी, आपको ये जो networkmarketing इंडस्ट्री है, पहले दिन से ही आपको ये अपॉर्चुनिटी देती है, आप भी लोगों को रिक्रूट करना स्टार्ट कर देते हो, लेकिन आप खुद सैलरी पे नहीं करते उनको, बल्कि कंपनी उनको सैलरी पे करती है। और मजे के बाद आपको रिक्रूटिंग पर भी कंपनी कमीशन देती है, ठीक है। यानी कि आप यहां डायरेक्टली प्रोडक्ट्स को सेल्स करके पैसा तो कमाते हैं, लेकिन किसी को हायर करके, किसी को रिक्रूट करने का भी कंपनी आपको पैसा देती है। तो सर इस जैसी बेस्ट जो है वो इंडस्ट्री, इस जैसा बेस्ट बिजनेस कहीं हो सकता है तो बताएं सर, ठीक है। ये वाहिद ऐसा मैं बिजनेस मानता हूं जो कि, ये मैं नहीं कह रहा सर, रॉबर्ट टी कियोसाकी, ठीक है, डोनाल्ड ट्रंप के वो बिजनेस पार्टनर भी हैं, रियल एस्टेट के बहुत बड़े उनके एसेट्स हैं, ठीक है, और बहुत बड़ा नाम है उनका सर। ये वो कहते हैं the business of twenty first century networkmarketing है, आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। तो इसी वजह से, ठीक है सर, ESBI model में उन्होंने networkmarketing ऐसा बिजनेस करार दिया जो कि आपको बहुत जल्द जो है वो इस कैटेगरी में ला सकता है, जो कि दो से तीन साल के अंदर आपकी लाइफ को चेंज कर सकता है। होप सो आपको आज ESBI model और कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा, और अगर आप यही कॉन्सेप्ट किसी प्रोस्पेक्ट के सामने रखें, उसके बाद आप प्लान शेयर करें, तो आप देखिएगा आपकी ज्वाइनिंग्स के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ सकते हैं। होप सो आपको ESBI model मैं समझाने में जो है वो कुछ ना कुछ जो है वो मैं समझा सकाऊंगा, ठीक है। आगे बात करते हैं सर goals, ठीक है, यानी कि goals क्या होते हैं, ठीक है। और जो है बहुत से लोग target सेट करते हैं, बहुत से लोग अपनी जिंदगी में target बनाते हैं, ठीक है, कि जी मैंने ये चीज अचीव करनी है, ठीक है, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, ठीक है, एक्सक्यूज मी, ओके। तो बहुत से आपको इसमें भी सीनियर्स ने भी कहा होगा कि सर गोल सेट करें, टारगेट्स बनाएं, target सेट करें। देखिए target सेट करना क्यों जरूरी है, ठीक है। एक पर्सन है, ठीक है, मिसाल के तौर पर उसकी मंजिल जो है वो कराची है, उसने कराची जाना है, लेकिन उसको रास्ते का ही पता नहीं है, ठीक है, तो वो कराची पहुंच सकता है सर? नहीं पहुंच सकता।
इसके साथ एक पर्सन है जिसने कराची चलो जाना भी है, उसको पता ही नहीं है कौन सी गाड़ी में चढ़ना है। मुझे बताएं वो कराची मुश्किल से पहुंचेगा, और पहुंचेगा भी तो बहुत लेट पहुंचेगा, उसको पता ही नहीं है, ठीक है, वो भटक सकता है। अच्छा, एक पर्सन है जिसको मंजिल का ही पता नहीं है, मजे की बात, यानी कि उसको अपनी डेस्टिनेशन का भी पता नहीं है, वो एक बस में बैठ जाता है, ठीक है, और कोई कंडक्टर उससे पूछता है भाईजान कहाँ जाना, वो कहता है कहीं भी ले जाओ मैं चला जाऊंगा। मुझे बताओ क्या वो मुसाफिर होगा कि वो आवारा गर्द होगा? सर वो आवारा गर्द होगा। इसी तरीके से हमारी जिंदगी है, हमें अपनी जिंदगी के अंदर सर पता ही नहीं है कि हमारी डेस्टिनेशन क्या है, हमारी मंजिल क्या है, हमने जाना क्या है, हमें कोई गाइड करने वाला नहीं। स्कूल कॉलेजेस में तो सिर्फ रट्टा है, सिर्फ रट्टा है, आपको जो चीजें बताई जाती हैं। तो सर आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपने गोल सेट करने हैं, कैसे आपने target सेट करने हैं, उसके बाद आपके टारगेट्स अचीव कैसे होंगे। तो आपने अच्छे तरीके से इस सेशन को, यानी कि ये तो तकरीबन 10 से 15 मिनट का इंशाल्लाह मैं टॉपिक कवर करने की कोशिश करूंगा, तो आपने इसे अच्छे तरीके से समझ लेना इंशाल्लाह। आफ्टर then हम सेशन को एंड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले सर दो तरह के हमेशा याद रखिएगा goals होते हैं। कितनी तरह के सर? दो तरह की कैटेगरी के goals होते हैं। पहले होते हैं सर रिजल्ट्स बेस्ड goals और सेकंड होता है सर प्रोसेस बेस्ड गोल, ठीक है। पहले मैंने कौन से बताए? रिजल्ट्स बेस्ड goals और सेकंड नंबर पर सर आते हैं प्रोसेस बेस्ड goals, ठीक है। याद रख लीजिएगा सर कि ज्यादातर लोग रिजल्ट्स बेस्ड goals को फॉलो करते हैं। वो क्या कहते हैं, मिसाल के तौर पर जी किसी ने कहा कि भाईजान तूने econex के अंदर bronze super bronze level done करना है। ओ मैं सुपर ब्रोंज लेवल डन करूंगा, कब करना है जी? मैं 2 महीनों में कर लूंगा। अब ये क्या हो गया सर? अब ये रिजल्ट्स बेस्ड goals तो हमने सेट कर लिए, करना भी जरूरी है। अच्छा जी, लिख भी लिए हैं goals, ठीक है, चिपका भी दिए हैं, उसको तस्वीरें भी माइंड में डाल दी हैं, ठीक है, विजुअलाइजेशन भी कर लिया, अफर्मेशन भी कर लिया, ठीक है, सारी चीजें कर ली हैं, ठीक है। उसके बाद उसके बाद क्या होता है सर? ठीक है, टाइम गुजर जाता है, उसके बाद होता ही नहीं अचीव। आपने देखा होगा बहुत से लोग गोल सेट करते हैं, अचीव ही नहीं होते, उसके बाद वो गोल सेट करना ही बंद कर देते हैं। क्यों सर? वो सिर्फ रिजल्ट्स बेस्ड goals को फॉलो करते हैं, ठीक है। रिजल्ट्स बेस्ड goals क्या है? मैंने जैसे बता दिया, सपोज that मैंने गाड़ी लेनी है जी, ठीक है, गाड़ी मैंने सेट कर दी, 6 महीने एक साल में गाड़ी ले लेनी है, ये कर लेना वो कर लेना, गाड़ी की तस्वीरें भी लगा दी, वॉशरूम में भी तस्वीरें लगा दी, कहीं भी लगा दी, ठीक है, मतलब बेड में सोते हुए तस्वीरें लगा दी, ठीक है, तो वो क्या हो गया? लेकिन फिर भी क्या मुझे बताएं, सिर्फ तस्वीर लगाने से गाड़ी आएगी? नहीं आएगी सर, ठीक है। ऐसा ना लग जावे ना, ठीक है, तो वो फिर झोंपड़ी वाले भी अपने सामने जो है वो घर रख के बैठ जाएं कि हमें घर आ जाएगा, ऐसा कभी भी होने वाला नहीं है, ठीक है। उसके बाद सर बहुत से लोग घर का सोचते हैं, मनी का सोचते हैं, यानी कि रैंक्स का सोचते हैं, हर चीज का जो है वो सोचते हैं जी हमें ये चीज चाहिए, बस हमें रिजल्ट, वो सेट कर लेते हैं, रिजल्ट्स बेस्ड goals बना लेते हैं, अच्छी बात है, बनाना जरूरी है, लेकिन सर वो सेकंड चीज को फॉलो नहीं करते, वो आती है सर प्रोसेस बेस्ड goals, ठीक है। प्रोसेस बेस्ड goals क्या है? ठीक है सर, एक बात याद रख लीजिएगा, आपको रिजल्ट्स बेस्ड goals के दरमियान में आपको हमेशा प्रोसेस बेस्ड goals भी आपको उसको सेट करना पड़ेगा कि आपको उस goals को अचीव करने के लिए जो प्रोसेस है, कौन सा प्रोसेस आपको अपनाना पड़ेगा जिससे आप उसे अचीव कर सकते हो। अगर आप प्रोसेस बेस्ड goals को भी साथ में नहीं आप उसको देखेंगे या आप उसको फॉलो नहीं करेंगे या आप उसको सेट नहीं करेंगे तो याद रख लीजिएगा आप रिजल्ट्स बेस्ड goals को अचीव नहीं कर सकते, ठीक है, या तो बहुत टाइम लगा के आप उसको अचीव कर पाओगे, ठीक है, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤਮੰਨਾ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਏਗੀ, ठीक है। उसके बाद यहां लिखा हुआ है sir, you can never achieve your goals without setting a process, यानी कि वही चीज मैंने जो कि आपको बता दी है कि आप कभी भी जो है वो विदाउट सेटिंग जो है वो प्रोसेस बेस्ड goals आप जो है वो रिजल्ट्स बेस्ड goals नहीं अचीव कर सकते, राइट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सर कि कैसे आप प्रोसेस बेस्ड goals को सेट कर सकते हैं। ठीक है, बहुत आसान चीजें हैं, मैं ज्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं करूंगा। ठीक है, बहुत आसान तरीके से आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। ठीक है सर, एक बात याद रख लीजिएगा, कैसे आप उसको बनाएंगे। प्रोसेस बेस्ड goals में आपने क्या करना है, आपने उनको डेली बेस पे एक्शंस पे ले आना, जो डेली टारगेट्स हैं। एक बात याद रख लीजिएगा, आपने कल को क्या करना है वो आज के आपके काम बताएंगे आपने कल को क्या चीज अचीव करनी है। अगर आपने कहा मैंने दो मंथ के बाद super bronze, super silver, super gold level done करना है, मैंने स्कर्दू का टूर डन करना है, लेकिन आज आप सो रहे हो, ठीक है, आज आप कोई काम नहीं कर रहे, कर भी रहे हो तो दिल नहीं कर रहा, तो मुझे बताएं क्या बैठे बैठे स्कर्दू के टूर पे जाके आप वहां जहाज पे उड़ रहे होंगे? नहीं होंगे, तुसी खुद जहाज बन जाना है। ठीक है, मतलब यह है कि आप नहीं अचीव कर सकते, बेशक बोलते रहो, बेशक अंदर से जितनी मर्जी अपने अंदर जो है वो टर्मिनेशन ले आओ, आपके अंदर से बड़ा एंथुजियाज्म हो, बहुत ज्यादा आपके अंदर एनर्जी आ जाए, लेकिन इस एनर्जी का कोई फायदा नहीं है अगर आप उसके प्रोसेस को फॉलो नहीं कर रहे। तो प्रोसेस आपको ऐसे फॉलो करेंगे, आपको डेली अपने एक्शंस पर फोकस करना पड़ेगा। यहां मैंने मेंशन किया प्राइमरी डेली एक्शंस, आपको अपने आज के कामों की तरफ फोकस करना पड़ेगा। आपके आज के एक्शन प्लान्स क्या हैं, आज के आपके टारगेट्स जो करंटली आप क्या कर रहे हो, आपको डेली जो एक्शंस है उनके ऊपर फोकस करना पड़ेगा कि आया मुझे कितने लोगों को जो है वो फोन कॉल्स करनी पड़ेंगी, मुझे कितने लोगों को प्रेजेंट करना पड़ेगा। ये आप किससे सेट कर सकते हो? अपने सीनियर से, अपने अपलाइन से। ठीक है सर, मैंने सुपर ब्रॉन्ज लेवल डन करना है, मैंने अगर जो है वो डॉक्टर बनना है, मैंने इंजीनियर बनना है, मैंने कुछ भी अपनी जिंदगी में बनना है, मैं आज क्या कर रहा हूं, मैं आज कितनी स्टडी कर रहा हूं, मैं आज कितना फोकस कर रहा हूं, मेरा आज के डेली की रूटीन क्या है, उसके लिए मैंने डेली क्या क्या target, डेली क्या क्या टास्क मैंने सेट किए हुए हैं। कभी हमने ये सेट किए सर, हमने नहीं किए, याद रख लीजिएगा सर। ठीक है, अब मिसाल के तौर पर मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाने वाला हूं, ठीक है, कि यहां मेंशन है डेडिकेट, ठीक है, सॉरी, डिसाइड थ्री टास्क फॉर 2023। ठीक है, आपने एक काम करना है, 2023 का सर स्टार्ट हो चुका है, आपने 2023 के अंदर, ठीक है, तीन ऐसी चीजें, तीन ऐसे टास्क, तीन ऐसे डेली बेस पे जो टास्क होते हैं वो आपने डिसाइड कर लेने हैं जो आपने करने ही करने हैं, जो कि आपको उस गो उस रिजल्ट्स बेस्ड जो आपके goals हैं उनको, ये जो आपके ड्रीम्स हैं उनको अचीव करवाने में आपकी हेल्प करें। वो टास्क जो कि आप अचीव, यानी कि आप डेली बेस पे उसके ऊपर अमल करते हैं तो आप क्या कर सकते हो, उसको कंप्लीट करोगे तो आप वो अपने जो goals हैं उन तक पहुंच सकते हो, उस डेस्टिनेशन तक पहुंच जाओगे। ठीक है, उसके बाद जो है तीन actions for every day to achieve. ठीक है, मैंने जैसे बताया पहले तो आपने तीन टास्क डिसाइड करने हैं कि क्या करने हैं मैंने, उसके बाद आपने तीन एक्शंस यानी कि डेली के तीन आपने ऐसे एक्शंस लेने हैं, उनके ऊपर काम करना है जो आपको वो अचीव करवाएंगे। ठीक है, अब वो कौन से एक्शंस हो सकते हैं, मैंने एग्जांपल्स बताई हैं।
मिसाल के तौर पर आपने हमारी हमारी कंपनी में आपका जी सुपर सिल्वर है, सुपर ब्रॉन्ज आपने डन करना है, आप अपने सीनियर से प्लानिंग करेंगे, वो पर सीनियर जो already super bronze level done कर चुका है या फिर वो ब्रॉन्ज लेवल डन कर चुका है, वो सिल्वर लेवल डन कर चुका है, वो गोल्ड लेवल डन कर चुका है, आप उनसे प्लानिंग करेंगे कि मैम सर मैं किस तरीके से सुपर ब्रॉन्ज, सुपर सिल्वर या सुपर गोल्ड हो सकता हूं या हो सकती हूं। वो आपको बताएंगे, वो आपको प्लानिंग करके देंगे कि भाई आपको कितनी फोन कॉल्स करनी पड़ेंगी, आपको कितनी प्रेजेंटेशन में लोगों को बिठाना पड़ेगा, आपको कितने फॉलोअप एंड क्लोजिंग्स करनी पड़ेंगी, टीम कॉल्स मीटिंग्स कितनी करनी पड़ेंगी, किस तरीके से आप अपने अपलाइन के साथ कनेक्टेड रह सकते हो, ये सारी चीजें वो आपको बताएंगे। ठीक है, ये सारे काम आपको डेली बेसिस पे ये टास्क डिसाइड करने पड़ेंगे, ये डेली बेस के टास्क ही बताएंगे कि आपका आने वाला, वो कहते हैं ना your currently decision will decide your future, क्या आपका अभी का ही डिसीजन आने वाले फ्यूचर को आपको चेंज करता है। सिर्फ किसी चीज को ज्वाइन कर लेना, इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर लेना काफी नहीं है, आपको डेली टास्क, अगर आप डेली टास्क में डंडियां मार रहे हो, अगर आपने कहा जी मैंने जो है वो गोल सेट किया है जी, मैंने जो है ना अट्ठाईस फरवरी से पहले सुपर सिल्वर होना है, ठीक है, लेकिन अभी आपके काम ऐसे हैं ही नहीं, आप डेली बेस पे कोई उसके लिए एक्शन नहीं ले रहे, तो सर वो बैठे बैठाए नहीं होने वाले। ठीक है, आगे बात करते हैं सर, ठीक है, रिटर्न goals. ठीक है, एक मैं इधर ऐड करना भूल गया, ब्रेक ब्रेक थ्रू goals होते हैं। ठीक है कि देखिए हमेशा वो goals डिसाइड करें, ये एक पॉइंट है जो दरमियान में मिसिंग है। ब्रेक थ्रू goals एक वो goals होते हैं जो कि हर पर्सन अचीव कर सकता है, तो हमेशा याद रखिएगा वो गोल हमेशा सेट करें जो कि आपको चेंज कर दें, जिसके लिए आपको थोड़ा सा चेंज होना पड़े। तो याद रख लीजिएगा अगर आप अपने goals अचीव करना चाहते हो और फास्टेस्ट टाइम पे अचीव करना चाहते हो, ठीक है, तो थोड़ा सा अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, ठीक है, आपको काम करना पड़ेगा। हर आरामी वाले पर्सन नहीं अचीव कर सकते, और अगर हर पर्सन गोल अचीव करने लग जाए ना तो ਤੁਹਾਡਾ पाकिस्तान बहुत ज्यादा ही कहीं और पहुंच जाए। एक्चुअल में क्या होता है सर, एक सर्वे के मुताबिक पूरी दुनिया में सिर्फ पांच परसेंट लोग ही हैं जो किसी चीज को फॉलो सही तरीके से करते हैं, बाकी पचानवे परसेंट लोग ऊपर से गुजार देते हैं। आज के सेशन में भी, आज के सेशन में भी ये जो तकरीबन 150 प्लस जो यहां पर्सन बैठे हैं, इनमें से भी सिर्फ पांच परसेंट लोग ऐसे होंगे जो कि इनके ऊपर अमल करेंगे और आने वाले वक्त में वो इस कंपनी के टॉप रैंक्स में उनका नाम होगा, टॉप लेवल्स में उनका नाम होगा, और बाकी लोग मुंह देखते रह जाएंगे कि ओ हो हो, वो रोते ही रह जाएंगे, उनका कुछ होने वाला नहीं है। तो हमेशा ब्रेक थ्रू करना पड़ेगा आपको, ऐसे गोल डिसाइड करने पड़ेंगे और उन goals के लिए आपको चेंज होना पड़ेगा। ठीक है, एक और बात, बहुत से लोग जो है वो क्या करते हैं, वो गोल सेट करते हैं लेकिन ऐसे गोल सेट करते हैं जो अचीवेबल ही नहीं है। ठीक है, मतलब जो समझ से बाहर है। कुछ लोग कहते हैं मैं सिल्वर हूं, मैंने एम्बेसडर होना है। मैंने कहा बड़ी बात है, मतलब आज वो सिल्वर है, वो सोच रहा है सर मैंने एम्बेसडर होना है। ठीक है, मतलब कैसे हो सकता है? वो भाई पहले गोल्ड होना पड़ेगा, फिर आप प्लाटिनियम होना, पहले गोल्ड की प्लानिंग करनी पड़ेगी, फिर गोल्ड पे जाके आपको फिर प्लाटिनियम की प्लानिंग करनी पड़ेगी, फिर आपको एम्बेसडर की प्लानिंग करनी पड़ेगी। एक बंदा है वो आज ब्रॉन्ज भी नहीं, वो कहता है मैंने सुपर गोल्ड होना है, कैसे होगा? यानी कि ये वही बात होगी कि एक सीढ़ी पे कदम नहीं रखा, मैंने दसवीं सीढ़ी पर कदम रखना, तो क्या होगा सर? ठीक है, बहुत कुछ हो जाएगा, यानी कि वो फिसल भी सकता है, बहुत कुछ हो सकता है। कहने का मकसद क्या है कि आपको हमेशा स्टेप बाय स्टेप चीजों को फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है, अचीवेबल goals होने चाहिए। ठीक है, अच्छा जी, बात करते हैं सर रिटर्न goals. अच्छा, बहुत से लोग क्या करते हैं, बहुत से लोग गोल सेट करते हैं, माइंड में भी बनाते हैं, सर जी मैंने सोचा था, लेकिन सर वो लिखते नहीं है। ठीक है, वो लिखते नहीं है goals को। ठीक है, मैं आपको आज एक बहुत बड़ा सर्वे बताने जा रहा हूं, बहुत बड़ी ये जो है इसके ऊपर एक बहुत बड़ी थ्योरी लिखी गई, ठीक है, इसके ऊपर जो है वो बहुत बड़ा इसके ऊपर जो है वो बाकायदा स्टोरी है, ठीक है। ये क्या है, ठीक है, ये एक बुक है जिसका नाम है, आप इसके बारे में सर्च भी कर सकते हैं, ये मेरी बनाई गई नहीं है, ठीक है। इसका नाम है sir what they don't teach you at Harvard Business School. वो जो आपको हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में नहीं पढ़ा, सर हार्वर्ड बिजनेस स्कूल दुनिया के ऐसे यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में आता है, ठीक है, कि जो अब तो इसे यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया है, ठीक है। ये वो आते जो कि टॉप एमबीए के स्टूडेंट्स यहां से निकलते हैं। ये स्कूल वो वाले नहीं होते मैट्रिक वाले, उनके यहां स्कूल हायर education वालों को भी कहा जाता है, ठीक है। तो एमबीए के टॉप जो डिग्री देने वाले स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, ये उनमें इनका नाम आता है सर हार्वर्ड, जिनका हार्वर्ड बिजनेस स्कूल, ठीक है। तो इसमें सर एक सर्वे हुआ, क्या सर्वे हुआ सर, यहां लिखा हुआ है, मैं आपको एक चीज बताता हूं, ठीक है। Survey of Harvard University about written goals at 1979। 1979 में सर ये सर्वे हुआ था हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, ठीक है। और यहां इस सर्वे के मुताबिक जो रिजल्ट निकल कर आया था वो ये था कि sir written goals can set you up for 10x edge over others. उन्होंने कहा कि सर ये जो रिटन goals थे ना, ठीक है, ये जो रिटन goals को फॉलो करने वाले लोग जो थे वो आने वाले वक्त में बाकी लोगों के मुकाबले में उनकी इनकम जो है वो दस गुना ज्यादा थी, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं सर ये सर्वे कौन सा था, मैं आपको सर्वे क्लियर करूंगा फिर इंशाल्लाह सेशन को एंड करेंगे, ठीक है। Why written goals is so much important. बहुत से लोग goals बना लेते हैं। फॉर एग्जांपल कायदे आजम ने सोचा होता कि पाकिस्तान बनाना है, अगर उसको बाकायदा उसका नक्शा ना लिखा होता, उस चीजों को ना प्लान किया होता तो आज पाकिस्तान ना बनता। दिमाग में सोचने से कोई काम नहीं होता। तो सर इस सर्वे के अकॉर्डिंग मैं जल्दी से सर्वे पेश करूंगा, आप इसके बारे में जाके गूगल भी सर्च कर सकते हैं, ये मेरी आज की बात नहीं है। यहां मेंशन है कि सर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर 1979 में जो पास आउट होने वाले जो जितने भी स्टूडेंट्स थे उनमें एक सर्वे किया गया। क्या सर्वे किया गया? क्लास में जितने स्टूडेंट्स थे, ठीक है, उनसे पूछा गया कि क्या आपने अपने आने वाली जो कल है उसकी आपने प्लानिंग्स की हैं, क्या आपने उसके गोल सेट किए हैं, ठीक है। तो सर उसमें सर देखा गया कि पूरी क्लास में पूरी क्लास में सर सिर्फ तीन परसेंट ऐसे स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अपने गोल्स जो थे ना वो क्या किए हुए थे, वो लिखे थे, यानी कि बाकायदा गोल सिर्फ बनाए नहीं थे, बाकायदा रिटर्न भी लिखे हुए थे। उसमें सर तेरह परसेंट ऐसे लोग थे, कितने सर? तेरह परसेंट लोग ऐसे थे जिन्होंने गोल सेट किए थे लेकिन सर लिखे नहीं थे। और उसके बाद चौरासी परसेंट लोग सर ऐसे थे, ठीक है, अराउंड अबाउट जो है, यानी कि जिन्होंने क्या किया था सर, जिन्होंने गोल भी नहीं सेट किए, कुछ भी नहीं, उन्होंने कहा यार हम इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, क्या होगा, हमें जो भी नौकरी मिली कुछ भी मिले हम कर लेंगे। ऐसा होता है कि नहीं होता? हमारे यहां ज्यादातर होता ही ऐसे है, हम कहते हैं हमने अच्छी डिग्री ले ली या हम नहीं मिली, यार अल्लाह दे तौफीक, अल्लाह दे आवाज, जो भी होगा देखी जाएगी। हमारे यहां ये होता है। तो सर वो चौरासी परसेंट स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने कहा कि हमें कोई भी नौकरी मिल जाए, कोई भी काम मिल जाए हम करेंगे, ठीक है, हम अच्छी यूनिवर्सिटी से पढ़ के जा रहे हैं। सर हुआ क्या गया, ठीक दस साल के बाद, ठीक दस साल के बाद जब उनकी लाइफ को ट्रैक किया गया, जब उनको देखा गया, तो सर बहुत ही जबरदस्त जो है मैं आपको चीज बताने जा रहा हूं, ठीक है, बहुत हैरान कुन जो है वो चीजें पता लगी। वो क्या लगी सर, वो जो नाइंटी परसेंट लोग थे, सॉरी सत्तानवे परसेंट सर जो लोग थे, ठीक है, चले मैं थोड़ा सा डिटेल में बताता हूं, वैसे मैं जल्दी गुजारना चाह रहा था। ठीक है सर, वहां जो चौरासी परसेंट लोग थे सर वो अपनी जिंदगी की बहुत ही बुरी हालत जी रहे थे, यानी कि वो एवरेज लाइफ से भी कम की लाइफ जी रहे थे। ठीक है, हालांकि इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़े थे। ठीक है, यानी कि जो जो वो नीड, उनकी जो नीड्स थी ना, उतने भी पैसे उनके पास नहीं होते, यानी कि जो बेसिक जरूरियात थी। ठीक है, उसके बाद उसके बाद सर जो वो तेरह परसेंट लोग थे, तेरह परसेंट लोग थे सर वो एक एवरेज लाइफ गुजार रहे थे, यानी कि कुछ चीजें उन्होंने अचीव कर ली थी, लेकिन कुछ जो थी वो जो उन्होंने सोची हुई थी, यानी कि जो उन्होंने ड्रीम्स, जो target सेट किए हुए थे उसके मुताबिक सर वो उसका हाफ भी अचीव नहीं कर पाए। कितना सर? हाफ भी अचीव नहीं कर पाए। और सब वो जो तीन परसेंट स्टूडेंट्स थे जिन्होंने बाकायदा goals को रिटर्न फॉर्म में लिखा था, बाकायदा मेंशन किया था, सर वो तीन परसेंट स्टूडेंट्स थे, उनकी लाइफस्टाइल को सर जब देखा गया, ट्रैक किया गया, तो सर वो जो तीन परसेंट स्टूडेंट्स थे ना, मैं आपको हैरान कुन बात बताने वाला हूं, जो सत्तानवे परसेंट पिछले स्टूडेंट, चौरासी वाले और जो तेरह परसेंट है, उन सब की टोटल इनकम से दस गुना ज्यादा उनकी इनकम थी। कितनी सर? मैंने क्या बात की, वो जो सत्तानवे परसेंट स्टूडेंट्स थे, ठीक है, उनकी टोटल इनकम से, टोटल इनकम की बात कर रहा हूं, उनसे दस गुना ज्यादा इनकम उनकी थी जो वो सिर्फ तीन परसेंट थे। ठीक है, और वो बहुत अच्छी लाइफस्टाइल स्पेंड कर रहे थे। तो सर आपको इससे अंदाजा हो गया होगा कि written goals is so much important. ठीक है, कि आपने इसे मिस नहीं करना। अगर आप गोल सेट करें, target सेट करें, आप उसको लिखें। और डेली बेस्ड टास्क तो मैं बताता होता हूं कि कैसे करना है। आप बेशक जो डेली आपके टास्क हैं, जो कि आपके डेली एक्शंस हैं, उनके आप अपने मोबाइल पर वॉलपेपर लगाएं कि जी आपने डेली क्या था, फॉर एग्जाम्पल आपके मोबाइल पर नोट पैड होगा, उस नोट पैड पे आपने अपना टाइम डेट मेंशन करनी कि कल के दिन मुझे क्या क्या काम करने हैं, वो काम नोट पैड पे लिखें, उसके बाद अपने वॉलपेपर पर लगाएं, ताकि जैसे ही आप अपना मोबाइल फोन ऑन करें आपको वो टास्क आपके माइंड में क्या करें, अलार्म दें। ठीक है कि आपने आज ये काम करना ही करना है। ठीक है, अगर आप वो काम ना कर पाए डेली तो आपका माइंड आपको झंझोड़े। जब भी आप अपने मोबाइल की जो है वो स्क्रीन ऑन ऑफ करेंगे तो आपके ज़हन में वो चीज घूमे कि यार ये आपके टास्क आज मिस हो चुके हैं, जो कि आपको गोल से पीछे लेके जाएंगे, जो कि आपके ड्रीम्स जो हैं उनसे आपको जो है वो पीछे लेके जाएंगे। तो सर याद रख लीजिएगा, हमेशा डेली टास्क से ही आप जो है वो छोटे छोटे टारगेट्स अचीव करते हैं, छोटे छोटे target से आपके goals अचीव होते हैं और गोल से सर आपके बड़े बड़े ड्रीम्स अचीव होते हैं। ठीक है, जो कि आपने बहुत, यानी कि वो कहते हैं ना, जागती आंखों से आपने जो ख्वाब देखे होते हैं, सोने वाले ख्वाब नहीं बात कर रहा, जागती आंख से जो देखे गए ख्वाब होते हैं। तो सर मैं उम्मीद करता हूं, ठीक है, कि आप इसको सीरियस लेंगे, समझेंगे इन चीजों को और अपने गोल सेट करेंगे, अपनी डायरेक्शन, अपनी डेस्टिनेशन अपनी सेट करेंगे और उसके बाद उसके ऊपर डेली बेस पे एक्शंस लेंगे। और अपने, और जैसे मैंने ESBI model बताया तो आप उससे डिसाइड कर चुके होंगे कि आपने किस कैटेगरी में जाना है, आपको किस कैटेगरी में जाकर आगे क्या मिलने वाला है, कितना पैसा कमाएंगे, टाइम लीवरेज का यूज कहां से होगा और networkmarketing इंडस्ट्री आपके लिए इंपॉर्टेंट कितनी है। ठीक है, होप सो आज का सेशन आपको समझ आया होगा या मैं कुछ ना कुछ समझा पाया होऊंगा। ठीक है, और इनको आपने सिर्फ नोट डाउन नहीं करना, बहुत से लोग सिर्फ नोट डाउन करते हैं सर, इनको आपने अपने अंदर जाने देना है, इनको आपने डीपली समझना है, आया ये चीजें क्या है, आप जिस इंडस्ट्री में आए इंडस्ट्री क्या है। सर एक बात याद रख लीजिएगा, मुझे बड़े लोग ऐसे कहते हैं सर मुझे दो से तीन मंथ हो गए मुझे इनकम नहीं आई। ठीक है, मैंने उनसे एक बात की, मैंने कहा आपने सीखा क्या है, मैंने कहा कि मुझे एक बात बताएं, आप अपने घर वालों को ये बोलें, बल्कि मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं, अपने घर वालों को ये बोलें कि मैं एक ऐसे इंस्टीट्यूट में हूं, एक ऐसी डिग्री ले रहा हूं या ले रही हूं, मुझे तीन से छह मंथ लगेंगे उसको सीखने में, ठीक है। तीन से छह मंथ के बाद मुझे, मैंने जो पैसे दिए वो मेरी फीस है, समझ लें, ठीक है। आप यहां से एक इंस्टीट्यूट से सीख रहे हो, सर स्किल भी तो सीखते हैं ना सर, आप कोई कोर्स भी तो करते हो ना, ग्राफिक डिजाइनिंग भी तो करते हो, क्या पहले दिन से आ जाता है? नहीं आता। मार्केटिंग फील्ड में आए हुए हो, जाके प्रोडक्टें तो बेचनी नहीं है, लेकिन नेटवर्क क्रिएट करना है, ठीक है। एचआर मैनेजर किसी को ऐसे नहीं रखा जाता जो लोगों को रिक्रूट करता है। आप एचआर मैनेजर हो लेकिन आपको अभी एक्सपीरियंस नहीं है, इसको सीखो। अपने घर वालों को बताओ मुझे तीन से सिक्स, थ्री से थ्री सिक्स मंथ लगेंगे। ये उनके लिए है जो अभी न्यूली न्यूली आए हैं, ठीक है, ये जो न्यू बिगनर्स हैं, अब उनको बताएं मैं एक ऐसे इंस्टीट्यूट में हूं जहां मैंने पैसे लगाए हैं सीखने के लिए, प्रोडक्ट मैंने परचेज की है लेकिन मैंने पैसे सीखने के लिए लगाए हैं, मुझे तीन से छह महीने आपने देने हैं, मैं यहां से सीखूंगा या सीखूंगी, सीखने के बाद मेरी अर्निंग स्टार्ट होगी। सर आपके घर वाले आपको फोर्स नहीं करेंगे, अच्छे तरीके से इसको सीखें, अर्निंग के तरफ ना भागें। सत्तर से अस्सी परसेंट लोग काम इस प्लेटफॉर्म में इसलिए नाकाम होते हैं, बल्कि नाइंटी परसेंट लोग इसलिए नाकाम होते हैं कि वो क्या करते हैं, वो सीखते नहीं है, वो करना स्टार्ट कर देते हैं। सर एक बात याद रखिएगा, networkmarketing में काम सत्तर से अस्सी परसेंट सीखने का है, ट्वेंटी परसेंट करने का है। ज्यादातर लोग नाकाम इसलिए होते हैं कि वो सत्तर से अस्सी परसेंट एफर्ट कर रहे होते हैं और ट्वेंटी परसेंट सीख रहे होते हैं, इसलिए वो नाकाम हो जाते हैं। तो सीखने के ऊपर आपने इस इंडस्ट्री को आ, आ, सीखना है। ये क्या है, यूट्यूब भरा पड़ा है, बहुत बड़े बड़े अच्छे ट्रेनर हैं, आशुतोष हैं, पुष्कर राज ठाकुर हैं, दविंद्रा शर्मा हैं, ठीक है, इसके साथ साथ दीपक बजाज हैं, ठीक है, इसके साथ साथ मुकेश संदूरिया हैं, ठीक है, और इसके साथ साथ सोनू शर्मा है, ठीक है। ऐसे बड़े बड़े लोग हैं जिनको मैंने फॉलो करके आज मैंने बहुत कुछ सीखा है उनसे, और आज मैं जो कुछ पहुंचा हूं अपनी अपलाइन सीनियर्स और उनकी वजह से पहुंचा हूं। तो आपने इसी तरीके से यूट्यूब आपके पास एक फ्री का कंटेंट पड़ा है, तीन से छह महीने आपने सीखने पर इंस्टीट्यूट में आपने देने हैं सर, उसके बाद लाखों का पैसा भी आपने कमाना है। याद रखिएगा, कुदरत उतना ही नवाजती है जितने काबिल हम होते हैं, और औकात से बाहर कुदरत आपको नहीं नवाजती। तो सीखने पर फोकस करना है, ठीक है। इंशाल्लाह ये इंडस्ट्री आपको बहुत कुछ देने वाली है, लाखों के गिराबे के बिजनेस के ऑनर की हैसियत से आप इसमें पहुंचने वाले हो, तो आपने आपको उस काबिल आपने बनाना है। तो मुझे दुआ में याद रखिएगा। Wish you best of luck all champions, take care, अल्लाह हाफिज।